आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि PFMS की साइट पे हम लोग अपना बैलेंस कैसे चेक करेंगे। जो हम लोग की धनराशि आवंटित होनी विद्यालय को, वो हम लोगों के खाते में जारी हुई है, पहुँची है कि नहीं पहुँची है। तो इसके लिए सबसे पहले हम P F M S dot N I C dot in पर लॉगिन कर लेंगे अपनी आईडी के द्वारा। तो हमारे पास तीन आईडी है, जिसमें से हमने डी ओ डाटा ऑपरेटर की आईडी से इसमें लॉगिन करना है अपने बैलेंस को जानने के लिए। तो हम लोग चलिए इस पर इसको लॉगिन कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों ने अपने PFMS में डी डाटा ऑपरेटर की आईडी से अपने अकाउंट को लॉगिन कर लिया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एक पहले हम लोग को मैसेज दिखाई दे रहा है, please verify your email ID and mobile number before fifteen Jan two thousand twenty four, otherwise you will not be able to log in on P F M S website, please ignore if already done. तो आपको 15 जनवरी 2024 से पहले अपनी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को वेरीफाई करना था। चलिए इसमें आगे देखते हैं कि हम लोग को बैलेंस कैसे चेक करना है। तो यहाँ पे जब हम इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे तो इसमें देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आता है एक्सपेंडिचर। तो एक्सपेंडिचर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऐड न्यू के ऑप्शन को ओपन करेंगे। तो इस तरह का होम पेज हमारे सामने आएगा, जिसमें हमें पहले होगा स्कीम सेलेक्ट करनी है। तो हम U P one one three समग्र शिक्षा इसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो है बैंक अकाउंट नंबर पूछ रहा है, तो जो आपका जो अकाउंट है उस पे जो इससे अटैच है वो उस पर कर देना है। इसके बाद हमें कुछ नहीं करना है। इसके बाद हम नीचे देख सकते हैं कि यहाँ पे टोटल अवेलेबल अमाउंट अड़तीस हज़ार नौ सौ जो शो हो रहा है, तो यही आपकी लिमिट जो है आपके खाते में प्रेषित की गई है। और इसमें जो है इस समय अभी जो हमारी कंपोजिट ग्रांट है उसका आधी धनराशि यहाँ पे भेजी गई है। तो यहाँ पे सैंतीस हज़ार पाँच सौ के अलावा चौदह सौ रुपये की धनराशि अतिरिक्त शो हो रही है। पचहत्तर हज़ार के पचहत्तर हज़ार की धनराशि टोटल यहाँ पे प्रेषित की जानी है, जिसका आधा अमाउंट सैंतीस हज़ार पाँच सौ होना चाहिए, जबकि यहाँ पे अड़तीस हज़ार चार नौ सौ शो हो रहा है, मतलब कि चौदह सौ का अमाउंट एक्स्ट्रा है, जिसमें से एक हज़ार का अमाउंट जो है माता उन्मुखीकरण के लिए प्रेषित किया गया है, जबकि चार सौ का अमाउंट हमारे लिए रानी लक्ष्मीबाई आत्मरक्षा प्रशिक्षण के लिए है। तो चौदह सौ और प्लस सैंतीस हज़ार सैंतीस हज़ार पाँच सौ, तो टोटल अड़तीस हज़ार नौ सौ की धनराशि यहाँ पे प्रेषित कर दी गई है। ये धनराशि अभी केवल सम्मिलन विद्यालयों में प्रेषित की गई है और नेक्स्ट वीक तक ये धन आधी धनराशि जो कंपोजिट ग्रांट की है वो सभी विद्यालयों में प्रेषित की जा चली कर दी जाएगी। तो इस तरह हम लोग अपना बैलेंस चेक कर सकते हैं कि हमारे अकाउंट में कितनी धनराशि अभी तक प्रेषित कर दी गई है। और PFMS से संबंधित आगे जो भी लेटेस्ट न्यूज़ आती रहेगी और कैसे इसको ऑपरेट करना है, हम अपने इस यूट्यूब चैनल माध्यम से देखते रहेंगे। तो जिस लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल. इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।